हेलो दोस्तों दोस्तों आज है हमारी color theory की second class, colour theory part 2। ठीक है, इसमें हम डिस्कस करेंगे hair color है क्या और किस किस टाइप के क्लाइंट्स हमारे पास कलरिंग की सर्विस लेने के लिए आते हैं। ठीक है, सैलून में हमें किस किस टाइप्स के क्लाइंट्स को हेयर कलरिंग की सर्विस देनी होती है। ठीक है, पहला हमारा क्वेश्चन इसमें क्या है कि व्हाट इज कलर, कलर है क्या। ठीक है, इसको थोड़ा डीप में समझेंगे कि कलर है क्या। अगर हम एक बंद कमरे में बिल्कुल लाइटों को बंद कर दें, कोई भी रोशनी अंदर ना आने दें, तो क्या होगा, हमें कुछ भी दिखाई नहीं देगा, हमें कुछ भी दिखाई नहीं देगा। ठीक है, और उसी कमरे में जब हम ट्राई करेंगे सिर्फ एक जगह से किसी एक पर्टिकुलर चीज़ के ऊपर लाइट फेंकेंगे तो वो चीज़ हमें दिखाई देनी पड़ेगी और सारा कमरे में बाकी चीज़ें हमें दिखाई नहीं देंगी। ठीक है, और जिस चीज़ पे लाइट पड़ेगी उस चीज़ का जो कलर, जो उसमें सबसे ज़्यादा कलर है, डोमिनेंट कलर है, हमें उसका वो कलर दिखाई देगा। ठीक है, तो इसका मतलब क्या है कि कलर्स खुद में कुछ भी नहीं है, सारे कलर्स हमारे एटमॉस्फेयर में हैं। ठीक है, जब किसी चीज़ पे सनलाइट पड़ती है या लाइट पड़ती है, चाहे आर्टिफिशियल लाइट है चाहे सनलाइट है, जब किसी चीज़ पे पड़ती है और उस पे टकरा के हमारी आंखों पे आती है तो तब हमें उस चीज़ का एक्चुअल कलर दिखाई देता है। उस चीज़ का हमें नेचुरल कलर, अगर वो ग्रीन है तो ग्रीन क्यों दिखाई देती है, अगर वो रेड है तो रेड क्यों दिखाई देती है। ठीक है, क्योंकि लाइट में तो सारे कलर्स हैं, सनलाइट में भी सारे कलर्स हैं, हमें रेड चीज़ रेड ही क्यों दिखाई देती है, ग्रीन चीज़ ग्रीन ही क्यों दिखाई देती है, ब्लैक चीज़ ब्लैक ही क्यों दिखाई देती है। इसका कारण क्या है कि जो उसका मेन कलर पिगमेंट है, जो उस चीज़ का मेन कलर पिगमेंट है, वो क्या होता है कि वो सारी लाइट के बाकी कलर्स को एब्जॉर्ब कर लेता है और जो उसमें से मेन कलर पिगमेंट है उसको रिफ्लेक्ट करता है, तो हमें उस चीज़ का एक्चुअल कलर दिखाई देता है। ठीक है, तो इस तरह से हमें किसी चीज़ का एक्चुअल कलर दिखाई पड़ता है।
तो इससे सारी बात से एक कंक्लूजन क्या निकलता है कि कलर्स क्या है? कलर्स है रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। किसी चीज़ पे जब लाइट पड़ती है तो उसकी रिफ्लेक्शन जब निकलती है, हमारी आईज पे आती है, तो उसी रिफ्लेक्शन से हमें कलर्स विजिबल होते हैं, उस चीज़ का कलर विजिबल होता है, ठीक है। तो कलर्स क्या है? लाइट की ही रिफ्लेक्शन है, ठीक है। तो इसीलिए हम हेयर की स्टडी में ये पढ़ते हैं कि what is hair colour, it is a reflection of light, ठीक है। जिस चीज़ पे लाइट पड़ी वो चीज़ हमें दिखाई देने लगती है, उस पर लाइट पड़ी, उस, उसके जो डोमिनेंट कलर पिगमेंट्स थे उन्होंने बाकी कलर्स को एब्जॉर्ब कर लिया और अपने मेन कलर को इन्हेंस कर दिया और वो कलर हमें दिखाई दिया, ठीक है। तो ये है हमारा थोड़ा सा साइंटिफिक सिस्टम जिससे हमें चीज़ों के कलर्स को पहचानते हैं, हमारी आईज पहचानती हैं, ठीक है। सेकंड जो हमारा टॉपिक है कैटेगरीज ऑफ क्लाइंट। हमारे पास किस तरह के क्लाइंट्स की कैटेगरीज आएंगी, किस कैटेगरीज के क्लाइंट्स आएंगे हेयर कलरिंग की सर्विस लेने के लिए, ठीक है। क्लाइंट से मतलब किस किस टाइप्स के हेयर हमें सर्विस के लिए आएंगे और हमें उन पे वर्क करना होगा। सबसे पहले हमारे पास हेयर आ सकते हैं वर्जन हेयर। वर्जन हेयर कौन से होते हैं? वो हेयर जो बिल्कुल नेचुरल हैं, बिल्कुल नेचुरल हैं। हमारे पास वो क्लाइंट्स आ सकते हैं जिनके हेयर बिल्कुल नेचुरल हैं, उन्होंने कभी भी हेयर को कलर नहीं किया, हेयर पे हिना नहीं यूज़ की, कोई भी केमिकल यूज़ नहीं किया, ठीक है। उन हेयर्स को हम रखेंगे वर्जन कैटेगरी में। सेकंड हमारे पास क्या है? Grey hair. ग्रे हेयर वही जो मैंने आपको समझाया था कि किसी के ग्रे हेयर्स आने शुरू हो गए और वो उसको हाइड करवाना चाहता है, उनको कवर करवाना चाहता है। इस तरह के भी क्लाइंट्स हमारे पास आएंगे। थर्ड हमारे पास क्लाइंट्स आएंगे, कुछ ऐसे हेयर्स वाले क्लाइंट्स आएंगे जिनके कॉम्बिनेशन हेयर होंगे। कॉम्बिनेशन मतलब वो कलर्ड भी होंगे और ग्रे भी होंगे, ठीक है, कलर्ड भी ग्रे भी। इसमें क्या आता है कि क्लाइंट्स ने पहले अपने बालों में कलर कर रखा है, ठीक है, ऑलरेडी वो कलर यूज़ कर रहा है, जहाँ वो पहले काफ़ी देर पहले वो बालों पे कोई फैशन शेड लिया था, जहाँ उसने कोई हाईलाइट या कुछ भी करवाया था, ठीक है, और साथ में उसके अब ग्रे हेयर्स भी आ गए, तो अब वो उस चीज़ को इक्वल करना चाहता है, ग्रे हेयर्स को हाइड करना चाहता है, ठीक है। तो इसको हम रखेंगे उस कैटेगरी में ग्रे और कलर्ड हेयर, ठीक है। फोर्थ हमारे पास कौन से कलर्स आएंगे जो ऑलरेडी हेयर्स हेयर आएंगे जो ऑलरेडी कलर्ड हैं, पहले कलर भी कर रहा है रेगुलर या कलर किया हुआ है। क्लाइंट ऐसे भी आएंगे जो पहले हिना यूज़ कर रहे थे, अब वो कलर करवाना चाहते हैं। क्लाइंट ऐसे भी आएंगे जिनके बाल वर्जन नहीं है, केमिकली ट्रीटेड हैं। केमिकली ट्रीटेड आप समझो कि केमिकली जिन्होंने केमिकल अपने बालों पे यूज़ किया है। केमिकल वर्क्स हम किसको कहते हैं? स्ट्रेट स्ट्रेटनिंग, पर्मिंग, रिबॉन्डिंग और जो हम हाईलाइटिंग, ठीक है, तो इन सारी चीज़ों को हम केमिकली ट्रीटेड हेयर कहते हैं। लास्ट में हमारे पास कॉम्बिनेशंस हेयर्स आएंगे। कॉम्बिनेशन हेयर, ये कॉम्बिनेशन हेयर की सेकंड कैटेगरी है। इसमें क्या होगा कि हमारा क्लाइंट रेगुलर अपने बालों में hair color ले रहा है, ठीक है। अब जो पहले के हेयर थे वो तो हमने रूट से लेके लास्ट तक हमने कलर कर दिए। अब क्या हुआ, महीने डेढ़ महीने बाद उसके न्यू ग्रोथ आ गई, ठीक है। अब न्यू ग्रोथ तो जो वाइट थे वो वाइट ही आनी है, तो उस न्यू ग्रोथ को कलर करने के लिए भी क्लाइंट्स हमारे पास आते हैं ऐसे हेयर्स लेके, जिसको हम अपनी टेक्निकल भाषा में, टेक्निकल लैंग्वेज में उसको रूट टचअप देना भी कहते हैं, ठीक है। रूट्स को टचअप देना मतलब उसके बाकी हेयर्स तो कलर्ड हैं, बट उसके न्यू जो ग्रोथ आ गई वो ग्रे हेयर्स हैं, तो उनको कवर करने के लिए हम उनको रूट टचअप देते हैं, ठीक है। तो कुछ इस तरह के क्लाइंट्स हमारे पास सैलून की सर्विसेज लेने आएंगे, हेयर कलरिंग की सर्विस लेने आएंगे। ये पांच तरह के जिनके हेयर्स होंगे, इनको हमें पहचानना आना चाहिए, इनकी नॉलेज हमें होनी ज़रूरी है, ठीक है। तो इन चीज़ों को सबको मैं आपको हर एक वीडियो के लास्ट में हर एक ही बात कहता हूँ कि हाँ, सारी थ्योरी को अच्छे से नोट किया करें, इंग्लिश में भी कर लें, साथ में हिंदी में मैं आपको इजी वे में समझाने की सारी कोशिश करता हूँ। तो इजी वे में हिंदी में भी जिस चीज़ में आप लैंग्वेज में कंफर्टेबल हैं अपनी उस लैंग्वेज में भी साथ साथ में लिखते जाएं, ठीक है दोस्तों। तो नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे। जय हिंद।